हाई फ्रेंट्स वेलकम टुदा डेहस के देवा इंगली सस्पकन क्लास फ्रेंट्स अगर आपको थोड़ी भी मेरी वीडियो अच्छे लगती हो अगर आपको थोड़ा भी फायदा होता हो मेरे वीडियो को देखने से तो प्लीज आपसे गुजारिश है कि लाइक का बटन ज ठीक है फ्रेंट्स तो लेट्स स्टार्ट धकलास ओड़ी फ्रेंट्स च्वाइश वाले संटेंसे चल रहा है आजकल और यह तीसरा वीडियो है तो आज हम कुछ अलग तरीके के संटेंस सिखेंगे च्वाइस और प्रिफरेंस से संबन दीद ओके फ्रेंट्स तो कम मैं इसे बिल्कुल पसंद नहीं करता आहम तोर पर हम कैसे बोलते हैं कैसे बोलेंगे इंगलिश में मैं इसे बिल्कुल पसंद नहीं करता I don't like this at all हम ऐसे ही बोलते हैं बट हम इसको हम और कितने तरीकों से इंगलिश में व्यक्त कर सकते हैं यह हम आज सिखेंगे ठीक है फ्रेंट्स मैं इसे बिल्कुल पसंद नहीं करता I don't like it at all यह तो मैंने आपको बता दिया ठीक है तो उसको हम और कई तरीके से बोल सकते हैं सारे के सारे की तरीके में आपको बता रहा हूं कि मैं इसे बिल्कुल पसंद नहीं करता I don't like it at all I just don't like it I have an aversion to it I am allergic to it होका फ्रेंट्स तो इस सिर्फ एक संटेंज को एक संटेंज को जयदा तर लोग एक ही तरीके से इंगलिश में जानते हैं बट सारे जो बाकी में ने बता उसका यूज सभी लोग नहीं जानते हैं बट जो इंगलिश जानते हैं करते हैं और भुक़ में भी लिखे रहते हैं तो इसको जानना बहुत जरुरी होता है कि हम इसी एक सेंटेंज को और कितने तरीके से इंग्लिश में व्यक्त कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंट्स, अब यह दूसरा सेंटेंस है, कि मुझे यह लड़का बिल्कुल पसंद नहीं है, तो सेंटेंस लग रहा है, बट इसमें क्या है, इसमें यह लड़का, this is noun, noun का चर्चा हो रहा है इसमें, और इसमें मुझे, मैं इसे बिल्कुल पसंद नहीं करता, मैं इसे बिल्कुल पसंद नहीं करता, मतलब आप नाउन का चर्चा नहीं हो रहा है, कि किस noun की बात की जारी है, बस यह बात की जारी है, कि मैं इसे बिल्कुल पसंद नहीं करता, इसे किसे, इस खाने को, इस लड़के को, इस घर को, वह का है, I can't abide this boy, okay friends, अब यहां आगे बढ़ते हैं और इस sentence को लेते हैं, मुझे बेहूदी बातें बिल्कुल पसंद नहीं है, मुझे बेहूदी बातें बिल्कुल पसंद नहीं है, यह sentence ठिक इस sentence के जैसा है, और वैसा ही हम बनाएंगे, बट थोड़ा सा changing है, कि इसमें हम can't न हम कर रहे हैं, ऐसे भी हम अक्सर बोलते हैं, इसलिए मैंने यह sentence लिखा है, मुझे बेहूदी बातें बिल्कुल पसंद नहीं है, I can stand no nonsense, okay friends, मुझे या शादी या योजना पसंद नहीं है, means, I don't approve of this marriage या प्रजेक्ट, okay friends, तो यह थे पसंद और नापसंद वाले sentences, उम्मीद करता हूँ, कि आपको कुछ सिखनों को मिला होगा, कि हम एक ही sentence को और कई तरीके से बोलते हैं, और भोल सकते हैं, और बोला जाता है, जो लोग English में बाते करते हैं, English जानते हैं, वह सारे के सारे लोग इन सभी sentences का इस इस तमाल जरूर करते हैं, इसलिए हम सबको इन sentences के बारे में knowledge होना बहुत जरूरी है, ठीक है friends, तो अब तक हमरा वीडियो देखने के लिए thanks, thanks a lot and धन्यवाद.